तो बच्चों EXERCISE 13.1 में कह रहा है Followingarethecarparkingchargesneararailway station, ठीक है। तो railway station के पास कार पार्किंग के ये चार्जेस हैं। अगर 4 आवर्स के लिए आप अपनी कार पार्क करोगे, ठीक है ना, ठीक है बच्चों। अब देखो हम, हम गए railway station, ठीक है। जनरली हम क्या सोचते हैं, हम तो यही सोचते हैं ना जितने ज्यादा घंटे के लिए हम पार्क करेंगे उतना ज्यादा हमको रुपया देना पड़ेगा, है ना, उतना ज्यादा हमें कॉस्ट देना पड़ेगा वहां पर। हाँ ये बात भी सही है, लेकिन क्या, अ, नंबर ऑफ आवर्स बढ़ने के साथ साथ कॉस्ट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है उसके साथ, यानी कि जितने गुना, जितने गुना नंबर ऑफ आवर्स बढ़ता है क्या उतने ही गुना अमाउंट बढ़ जाता है? क्या ऐसा होता है? जरूरी नहीं है कि ऐसा होता हो। उसका बेस्ट एग्जांपल ये आपके सामने हम आपको दिखाते हैं। देखिए यहाँ पर आवर्स बढ़ रहे हैं बच्चों तो रुपीस भी बढ़ रहा है, ठीक है ना। 8 आवर्स कर दिया तो 100 रुपीस हो गया, 12 आवर्स कर दिया तो 140 हो गया, 24 आवर्स कर दिया तो 180 रुपीस हो गया। लेकिन हमको ये बताना है कि ये जो बच्चों नंबर ऑफ आवर्स हैं, ठीक है, ये कॉस्ट के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कि नहीं। पढ़ लीजिए, check if the parking charges are in direct proportion with the parking time, ठीक है। तो जो कॉस्ट है वो टाइम के साथ, हालांकि इसकी बात इसके साथ कर रहा है, कोई बात नहीं, आप इसकी बात इसके साथ भी कर सकते हो, ठीक है ना। तो check whether the charges are in direct proportion to the parking time. तो ये जो चार्जेस हैं ये इस टाइम के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कि नहीं। अब हमने आपको बताया था बच्चों टू क्वांटिटीज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कब होंगी, जब अगर टू क्वांटिटीज हैं एक्स और वाई, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कब होती हैं, x is proportionate to Y आप कब बोलते हो, याद है? ये प्रोपोर्शनल का साइन हटा के हम यहाँ एक कांस्टेंट लेके आते थे के, तो के इंटू वाई होता था, वाई जाके इधर डिवाइड लगा देगा, so x upon y is equal to constant, यानी कि एक्स और वाई का रेशियो अगर आप निकाल रहे हो और वो हमेशा एक कांस्टेंट यानी कि फिक्स नंबर आ रहा है, तो हम क्या बोलते हैं कि एक्स और वाई आपस में क्या है, प्रोपोर्शनल है। तो ये थोड़ा सा आपका, अ, रिवीजन रहा। अब हम यहाँ एक टेबल बनाएंगे, ठीक है स्टूडेंट्स, आ जाइए जरा, चलिए एक टेबल बना लेते हैं। ये देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमने एक टेबल बना ली, कितने डेटा है, 1 2 3 4 डेटा है, तो 1 2 3 और 4। ओके नाउ अब ध्यान दो बच्चों, चलो तो हमने क्या किया है यहाँ पर, हमने बच्चों यहाँ पर वो कहना है कि चार्जेस जो है वो प्रोपोर्शनल है टाइमिंग के, तो हम यहाँ चार्ज लिखेंगे, पहले हम चार्ज लिखेंगे क्योंकि चार्ज को हमको चेक करना है कि टाइम के साथ प्रोपोर्शनल है कि नहीं। चार्जेस किसमें लिखा हमने, इन रुपीस में, है ना। यूनिट लिखना बच्चों बहुत जरूरी है, ओके, यूनिट लिखना बहुत जरूरी है, ठीक है। In R S, R S means rupees, okay, या ऐसे लिख दो इन रुपीस, ठीक। अब समझो नेक्स्ट है, यहां पर हम लिखेंगे क्या, time, time in hours, time in hours, time को आवर्स घंटों में दिया हुआ है ना टाइम्स को, ठीक। अब ध्यान दे बच्चे, ध्यान से बच्चे चेक करेंगे। देखिए चार्जेस को हम दिखाएंगे वेरिएबल एक्स से और टाइम को हम दिखाएंगे वेरिएबल वाई से, सही है। अब चलो इस टेबल को फिल करो बच्चों, ध्यान दो, चार्ज यहां से आप देखना ये वाला कॉलम किसका है, चार्ज का, ठीक, और ये वाला कॉलम किसका है, आ, टाइम का या आवर्स का आप बोल सकते हो, ठीक है। चलो देखिए चार्ज जब 60 रुपीज है तो टाइम कितना है, 4, तो चार्ज के सामने हम क्या लिखेंगे 60 और टाइम के सामने हम क्या लिखेंगे 4, समझ गए ना, 60 के साथ 4, 100 के साथ 8, तो चार्ज कितना है 100, जब चार्ज होता है तो कितनी देर के लिए खड़ी करते हैं हम कार, 8, यानी कि 8 आवर्स का चार्ज कितना है 100, आप ऐसे बोल सकते हो। फिर 12 आवर्स का चार्ज 140 है, 12 आवर्स, यहाँ टाइम लिखना और यहाँ कॉस्ट लिखना है, 12 आवर्स का कॉस्ट कितना है 140, ठीक।
अब 24 आवर्स का कॉस्ट, 24 आवर्स का कॉस्ट कितना है, 180। अब सुनो मेरी बात बच्चों ध्यान से, देखो अगर आप चाहते हैं ना तो आप ऐसा भी कर सकते थे कि टाइम को एक्स से दिखा देते, चार्ज को वाई से, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ज्यादा टेंशन मत लो। जनरली हम क्या करते हैं, चार्ज को वो चेक करना चाहता है किसके साथ, parking time के साथ। तो वो ये एक्चुअल में ये पूछना चाहता है, ध्यान से सुनो, वो ये पूछना चाहता है कि क्या चार्ज जो है, क्या जो चार्ज है वो प्रोपोर्शनल है टाइम के। तो बच्चों ये एक्स की तरह बिहेव करेगा और ये वाई की तरह बिहेव करेगा, समझ गए। इसलिए हमने चार्ज को एक्स से दिखाया, पहले लिख दिया है, और टाइम को हमने वाई से दिखाया, बाद में लिख दिया है। टेंशन मत लो, बस आप एक्स अपॉन वाई का रेशियो निकालो और चेक करो कि फिक्स आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक। तो आपको अगर याद हो तो हमने आपको बताया था बच्चों क्या ये होता है एक्स वन, ठीक, ये होता है वाई वन, ठीक है, ये होता है आपका एक्स टू। सब कुछ भूल गए हो तो पहले के वीडियो देखिए, नहीं देखे हैं तो जाके देखिए भाई, और मैं क्या करूं, है ना। एक्स थ्री वाई थ्री, ये क्या है एक्स फोर और ये क्या है वाई फोर, याद है। अब निकालते हैं हम यहाँ से बच्चों, क्या सबसे पहले हमने निकाला X one upon Y one is equals to, अब देखो एक्स वन कितना है, एक्स वन है सिक्सटी, ओके, और वाई वन कितना है बच्चों, वाई वन है आपका फोर। सॉल्व करेंगे इसको तो फोर वन ज़ा फोर और फोर क्या आ रहा है, फिफ्टीन ज़ा सिक्सटी होता है, अपॉन में वन बचेगा, फिफ्टीन अपॉन वन यानी क्या आ जाएगा फिफ्टीन। शायद आपके टीचर ने क्या कराया हो पता है, इसको ऊपर लिखा हो इसको नीचे, मतलब टाइम को ऊपर वाले रो में और आ, चार्ज को नीचे, तो आपके टीचर का ऐसा आया होगा four upon sixty is equals to one upon fifteen आया होगा, उससे फर्क नहीं पड़ता है, ठीक, उससे फर्क नहीं पड़ता है, आप टेंशन मत लो। इसका रेसिप्रोकल फिफ्टीन का रेसिप्रोकल वन अपॉन फिफ्टीन आ जाएगा बस, और क्या, ठीक। चलो नेक्स्ट हम करेंगे X two upon Y two is equals to, X two कितना है हंड्रेड, ओके, और वाई टू कितना है बच्चों, वाई टू है एट। सॉल्व करेंगे। अब देखिए स्टूडेंट्स, फोर टू ज़ा एट होता है और फोर इंटू ट्वेंटी फाइव है ना, सो कितना आ गया ट्वेंटी फाइव बाय टू आ गया। आपके टीचर का टू अपॉन ट्वेंटी फाइव आ रहा होगा, अगर उसने, आपके टीचर ने, उन्होंने अगर ये टाइम को ऊपर रखा होगा और चार्जेस को नीचे रखा होगा, ठीक है, तो उससे फर्क नहीं पड़ता है। बस एक क्वेश्चन में एक पैटर्न फॉलो कर लो आप, ठीक। तो चलो X three upon Y three निकालते हैं अब हम। तो X three upon Y three बच्चों, एक्स थ्री कितना है वन फोर्टी, सही है, और वाई थ्री कितना है यहाँ पर ट्वेल्व है। अब सॉल्व करोगे इसको, ठीक, तो ये आपका जाएगा किससे, फोर से, ठीक है ना। देखो फोर थ्री ज़ा होता है ट्वेल्व, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, टू जाएगा फोर फाइव ज़ा, कितना आ गया थर्टी फाइव अपॉन थ्री आ गया। क्या मैं सही हूँ? यस सर, चेक कर लेना, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, टू फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ठीक। नेक्स्ट है बच्चों, अब आप निकालोगे X four upon Y four, है ना, तो एक्स फोर कितना है वन हंड्रेड एट्टी है, सही है ना, और वाई फोर कितना है बच्चों, चेक कर लेना, वाई फोर कितना है ट्वेल्व है, ओके। चलो अब देखो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व और सिक्स थ्री ज़ा एटीन और जीरो, ठीक, टू वन ज़ा टू और टू इंटू फिफ्टीन, ठीक, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा फिफ्टीन इस टू वन। अब बच्चों देखो जरा, फिफ्टीन इस टू वन, ये फिफ्टीन का मतलब फिफ्टीन इस टू वन, ठीक।
अब देखो x1 one upon Y one भी फिफ्टीन टू वन आ रहा है, x four upon Y, x four upon Y four भी आपका ये वाई फोर है, ठीक, x four upon Y four भी आपका फिफ्टीन इस टू वन आ रहा है, ठीक है। तो ये सारे रेशियो आपस में इक्वल नहीं है, बस स्टार्टिंग वाला लास्ट वाला आपस में इक्वल है। सुनो मेरी बात ध्यान से, सारे के सारे इक्वल आने चाहिए तब वो डायरेक्ट प्रोपोर्शन में होगा, ठीक है। तो यहां पर हम लिखेंगे क्या, सिंस, बस सिंपल लिखेंगे, since x upon y is not constant, is not constant. ये क्या बता रहे हो सर? सर ध्यान से चेक करिए sir, x one y one, x one upon y one clearly आप देख सकते हो, x one upon y one is not equals to, इसको हम पढ़ते हैं is not equals to x two upon y two. देख लो ना भाई, x one upon y one fifteen upon one आ रहा है, x two upon y two कितना आ रहा है, फिर ट्वेंटी फाइव अपॉन टू आ रहा है। तो ये आपस में कहाँ इक्वल है? मैंने आपको क्या पढ़ाया था? मैंने आपको पढ़ाया था अगर सारे के सारे इक्वल आ जाते हैं, यानी कि सबके सब इक्वल आने चाहिए थे, x one upon y one is equals to x two upon y two is equals to x three upon y three is equals to x four upon y four. अगर सारे रेशियो आपस में इक्वल हो जाते हैं ना, तब जाके हम बोलते हैं कि एक्स अपॉन वाई क्या है, कांस्टेंट है। तो एक्स अपॉन वाई कांस्टेंट नहीं है, ठीक है, वो चेंज हो रहा है। कभी तो एक्स अपॉन वाई कितना होता है फिफ्टीन अपॉन वन, कभी तो एक्स अपॉन वाई कितना होता है ट्वेंटी फाइव अपॉन टू, कभी तो एक्स अपॉन वाई कितना होता है थर्टी फाइव अपॉन थ्री, और कभी तो एक्स वाई। अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे पक्का कि ये देखो ना एक्स वन वाई वन और एक्स फोर वाई फोर दोनों ही फिफ्टीन अपॉन वन के, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। नहीं भाई, सारे रेशियो इक्वल आने चाहिए, ठीक है ना। तो हम लिखेंगे सिंस, बस ये सारे होते हैं ना तब होता है, ठीक है। तो ये हम आपको कंडीशन बता रहे हैं, तो आपको एग्जाम में ये चीज लिखनी, since x upon y is not constant, okay, is not constant, hence, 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 hence what, hence, अब ये चीज लिखोगे आप, हेंस द, ये लिखोगे आप, hence the parking charges are not in, are not, ऐसे एग्जाम में लिखोगे हेंस, हेंस के बाद मैं स्टार लगा दे रहा हूँ यहाँ पर, है ना, हेंस के बाद मैं स्टार लगा दे रहा हूँ, आंसर यहाँ से लिखोगे, hence the parking charges are not in, are not in a direct proportion to the parking time. Okay students, बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? I think आपको आ गई होगी, ठीक है ना। चलिए तो इसको आप लोग बच्चों नोट कर लीजिए। बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। ओके स्टूडेंट्स, नोट कर लीजिए वीडियो पॉज करके।